हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vodafone idea के शेयर के ऊपर। दोस्तों vodafone idea के शेयर में आज शुरुआती कामकाज में करीबन पाँच से छः परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। vodafone idea ने आज पंद्रह रुपये का लेवल भी छुआ दोस्तों, लेकिन जैसे ही उसने पंद्रह रुपये का लेवल छुआ उस स्टॉक में एक प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखने को मिली और वो प्रॉफिट बुकिंग के चलते स्टॉक में करीबन आप कह सकते हैं चौ-, पंद्रह रुपये से चौदह रुपये तीस पैसे तक की गिरावट देखने को मिली, दिन के हाई से करीबन सत्तर पैसे स्टॉक नीचे बंद हुआ दोस्तों। आप देख सकते हैं कि स्टॉक का अब एक दायरा बन गया है जो कि चौदह रुपये से पंद्रह रुपये है। अगर ये दायरा टूटता है दोस्तों तो अपन कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में और बड़े ब्रेकआउट्स इस स्टॉक में आ सकते हैं दोस्तों। जानेंगे दोस्तों कल के intraday targets, stop loss, resistance. तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं vodafone idea share में आज 400 मिलियन की वॉल्यूम हुई दोस्तों। दोस्तों लगातार vodafone idea के शेयर में एक वॉल्यूम कम होती जा रही है। आप देख सकते हैं पिछले दिन में 600 मिलियन की वॉल्यूम हुई थी, उससे पहले वाले दिन में 1600 मिलियन की वॉल्यूम हुई देखने को मिली थी और आज मात्र 426 मिलियन की वॉल्यूम दोस्तों। तो दोस्तों अभी थोड़ा इन्वेस्टर्स का इससे ध्यान हट रहा है और आप देख सकते हैं लगातार इसमें इसके वॉल्यूम्स में एक डिक्रीज, डिक्रीमेंट आ रहा है। तो दोस्तों, अ, लोग शायद अपने पैनिक सेलिंग कर रहे हैं दोस्तों इस स्टॉक में। दोस्तों आ, ये सेलिंग आप खत्म होगी तो स्टॉक में एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं आज स्टॉक में मात्र पाँच पैसे की तेज़ी हुई है। आप कह सकते हैं कि स्टॉक में ज़्यादा कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिला आज। अ, पंद्रह रुपये का तक का स्विंग तो ज़रूर दिया स्टॉक ने, लेकिन क्लोजिंग देने में का-, नाकामयाब रहा दोस्तों। दोस्तों अब चलते हैं vodafone idea के चार्ट्स पर। तो दोस्तों सबसे पहले अपन vodafone idea share news पर आ गए हैं। आप देख सकते हैं टानला और vodafone idea ने टाई अप किया है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के लिए, जिससे टानला परफॉर्मेंस में अपर सर्किट भी लगा है। दोस्तों आप चलते हैं vodafone idea के चार्ट्स पर। आज चौदह रुपये पैंतीस पैसे पर vodafone idea ने क्लोजिंग दी है। दस पैसे ऊपर दिख-, पाँच पैसे ज़्यादा दिखा रहा है ये, क्योंकि इसमें एडजस्टेड प्राइस नहीं होता है दोस्तों। चौदह रुपये तीस पैसे के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। देख सकते हैं आज स्टॉक गैप अप में खुला, लगभग चौदह रुपये चालीस पैसे के आसपास स्टॉक खुला। इसने पंद्रह रुपये का लेवल भी छुआ दोस्तों। अगर मैं आपको नीचे हाई दिखाता हूँ तो पंद्रह रुपये का हाई है दोस्तों और लो चौदह रुपये बीस पैसे का, ओपन चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का। लगभग दोस्तों अपने ओपन से दस पैसे नीचे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। शुरुआती कामकाज में तो लग रहा था कि आज ये सोलह रुपये का लेवल भी छू जाएगा, लेकिन जैसे ही इसने पंद्रह रुपये का लेवल रीच करा दोस्तों तो इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और फिर एंड में, एंड के करीबन आप कह सकते हो दो घंटे में एक कंसोलिडेशन का पैटर्न देखने को मिला। मुझे लग रहा है दोस्तों अब ये स्टॉक vodafone idea एक कंसोलिडेशन के पैटर्न से गुजरने वाला है, क्योंकि जब भी दोस्तों ऐसे चार्ट पैटर्न बनते हैं तो इसका मतलब है कि स्टॉक में एक कंसोलिडेशन फॉर्म आउट हो रही है और इस कंसोलिडेशन का हमेशा या तो अपर साइड पर ब्रेकआउट आता है या लोअर साइड पे ब्रेकडाउन आता है। तो आपको थोड़ा कॉशियस रहना होगा और अपने लेवल्स ध्यान में रखने होंगे। दोस्तों पहला लेवल होगा पंद्रह रुपये। अगर ये स्टॉक पंद्रह रुपये का लेवल रीच करता है तो दोस्तों पंद्रह रुपये दस पैसे तक भी जाता है, तो दोस्तों इसमें सोलह रुपये तक की तेज़ी होगी और लोअर साइड में दोस्तों चौदह रुपये।
ये अगर चौदह रुपये का लेवल तोड़ता है दोस्तों तो तेरह रुपये दस पैसे, तेरह रुपये बीस पैसे के लेवल भी विजिबल होंगे। अभी स्टॉक दोस्तों कंसोलिडेशन में है, मुझे लगता है आने वाले एक हफ्ते के अंदर दोस्तों ये स्टॉक चौदह से पंद्रह की रेंज में ही रहने वाला है। तो आपको थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हैं स्टॉक में वॉल्यूम्स भी अभी कम हो रही है, प्लस स्टॉक में मूवमेंट आप देख सकते हैं कि अब कम होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि एक बजे से आप तीन बजे तक का चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, स्टॉक में ज़्यादा मूवमेंट नहीं आया है, मात्र पाँच से दस पैसे का ऊपर नीचे का मूवमेंट आया है। स्टॉक अब एक कंसोलिडेशन के दायरे में गुजर रहा है और मुझे लगता है दोस्तों ये बहुत हेल्दी है स्टॉक्स के लिए। अगर स्टॉक्स कंसोलिडेशन करते हैं, कंसोलिडेशन का मेनली अपर साइड पे ब्रेकआउट ही देखने को मिलेगा दोस्तों। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये स्टॉक सोलह सत्रह रुपये के लेवल्स भी छू सकता है। स्टॉक में दोस्तों अब सारे नेगेटिव्स खत्म हो गए, स्टॉक्स में अब पॉजिटिव्स ही पॉजिटिव है। अब दोस्तों इंट्राडे लेवल्स की बात करते हैं। चौदह रुपये तीस पैसे पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। अगर आप चौदह रुपये तीस पैसे पर भी बाइंग करते हैं दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा कि ओपनिंग में ही आपको बाइंग करनी होगी, ओपनिंग में ही आपको एक मौका मिल सकता है इस स्टॉक में इंट्राडे करने का। 14.3 के लेवल्स पर आप बाइंग करें और फोर्टीन रुपीज़ एट्टी पैसे के, जी हाँ दोस्तों, लगभग पचास पैसे के टारगेट रखें। ज़्यादा बड़े टारगेट्स नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि मार्केट में अब आप देख सकते हैं दो दिन में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी हो, हो चुकी है, तो मार्केट में भी थोड़ा बहुत छोटा मोटा आप कह सकते हैं कि करेक्शन आ सकता है, छोटी मोटी गिरावट आ सकती है, इसलिए पचास पैसे का ही टारगेट दे रहा हूँ। और लोअर साइड पर दोस्तों तेरह रुपये अस्सी पैसे, जो कि दोस्तों इसका कल का लो था, इसके लोअर साइड पे आपको स्टॉप लॉस ध्यान में रखना होगा। अगर इसके नीचे आता है स्टॉक तो आप आराम से सेलिंग कर सकते हो और तेरह रुपये के लेवल भी विजिबल होंगे। लेकिन दोस्तों ओवरऑल इस स्टॉक में कंसोलिडेशन का मूड बनता हुआ नजर आ रहा है। अभी दोस्तों स्टॉक में मुझे लगता नहीं कि इतने मूवमेंट्स होंगे, बट आप मार्केट खो के खुलते ही आप इसमें मूवमेंट एक्सेप्ट कर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल दोस्तों ये स्टॉक मुझे लगता है कि कंसोलिडेशन के पैटर्न से गुजर रहा है और ये अपने दोस्तों आगे के टारगेट्स अनलॉक कर रहा है, जैसे कि बीस रुपये का टारगेट। ये बीस रुपये का टारगेट दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने के अंदर अंदर इस स्टॉक में देखने को मिलेगा। स्टॉक ने अपना बॉटम भी बना लिया दोस्तों चौदह रुपये का। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।